हेलो गाइस, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप reliance स्मार्ट में कैसे जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप reliance की किसी भी कंपनी में कैसे जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। So without wasting the time let's get started.
Guys सबसे पहले हम लोग गूगल के होम पेज पे आएंगे और यहाँ पर हम reliance लिखेंगे। देखिए ये reliance इंडस्ट्रीज लिमिटेड का ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर क्लिक करेंगे। इससे हम reliance के जो है ऑफिशियल पेज पर आ गए। अब हम इसमें करियर पे जाएंगे और फिर ये अप्लाई नाउ की ऑप्शन आएगी, इस पर अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही गाइस देखिए आपके पास अलग-अलग सभी के होम पेज आ जाएंगे, reliance Retail लिमिटेड का, reliance इंडस्ट्रीज लिमिटेड का, या रिलायंस जियो इनकम या सॉरी इन्फो, इन्फो कम्युनिकेशन या न्यू एनर्जी, जहां पर भी आप जॉब करना चाहते हैं आप वहां पर क्लिक करते हैं। तो देखिए सबसे पहले जैसे मान लो हम लोग यहाँ reliance स्मार्ट पर क्लिक करेंगे। देखिए अगर आप नए हैं और अपने मोबाइल से इस ऐप को चलाना चाहते हैं तो आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करोगे तो मोबाइल की आपकी वेबसाइट आ जाएगी, मोबाइल पर जो है आप ऐप खुल जाएगी। और नहीं तो प्रोसेसिंग स्लो है इसकी। देखिए अभी हमारे पास जो है अपॉर्चुनिटीज पर क्लिक करते ही डिफरेंट जॉब्स, जो भी reliance इंडस्ट्रीज में जॉब्स हैं वो सब खुल चुकी हैं। ठीक है, जैसे देखो ये प-, अ, फिफ्टीन अप्रैल को ही ये वाली जॉब की पोस्ट डाली है उन्होंने सीएसए की। ठीक है, सीएसए की जॉब कहाँ पे है? बरेली में है और साइट ऑपरेशंस की जॉब है। ये आपका डेप्यूटी मैनेजर की जॉब है और ये कहाँ, sorry deputy manager H R B P reliance brands में ह्यूमन रिसोर्स का आपका जो काम होगा। हाँ, डेप्यूटी मैनेजर की जॉब है, मुंबई में है। ये आपकी कामाख्या नगर, नगर में है और ये आपकी टीरा कैटेगरी प्लानर की जॉब है और ये मुंबई में है। ठीक है, ऐसे आप जिस भी जॉब में इंटरेस्टेड हो आप उस पर क्लिक कर सकते हो। जैसे ये गुरु, अ, गुड़गांव की जॉब है असिस्टेंट मैनेजर की। सपोज मैं यहाँ पर जो है अप्लाई करना चाहती हूँ तो मुझे यहाँ पर सिंपल क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखो पूरा जॉब डिस्क्रिप्शन खुल जाएगा मेरे सामने। फोर्टीन अप्रैल को ही ये जॉब के बारे में उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी थी। ये जो है इस बंदे के अंडर में मुझे मिलना होगा। जॉब का जो है वो प्रोजेक्ट एंड मैनेजमेंट के अंडर में होगा ये जॉब। और जो फंक्शनल बिजनेस एरिया है, मतलब मुझे क्या-क्या करना होगा, स्ट्रेटजी एंड प्रोजेक्ट्स पे काम करना होगा। इसकी लोकेशन जो है वो गुड़गांव में होगी और जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब आपको क्या क्या काम करने होंगे। तो यहाँ पर जो है बेसिकली आपको designing and execution of EBO stores fit out work with stipulated fit out period and approved capex, designing and fit out work, management of franchise stores as per approved design and quality standards, वो आपको जाकर चेक करना होगा। और design and execution of all SIS outlets, timely resolving of maintenance issues across stores, design development to improve upon existing design concepts, ये सब काम है जो मुझे करने होंगे। और educational रिक्वायरमेंट क्या मांगी है उन्होंने, बीटेक मांगी है और सिविल और या मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल में आप बीटेक होने चाहिए या ये बैचलर इन आर्क होना चाहिए। एक्सपीरियंस जो है ये आपका सेवन टू टेन ईयर्स होना चाहिए। स्किल क्या क्या होनी चाहिए, bachelor of science in engineering of और आर्कटी ये क्या है आर्किटेक्चर और degree from a technical college also acceptable, वो भी एक्सेप्टेबल होगी। Experience in computer aided design and drafting में आपका जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए। Ability to work well in a team यानी टीम वर्क आपको आना चाहिए। Experience managing construction and roll out of fixtures, ये सब आपके काम होने चाहिए। देखिए इसमें सैलरी के बारे में ये लोग नहीं बताते हैं। जब आप अप्लाई करते हो, सपोज हम यहाँ पर अप्लाई नाउ की पर क्लिक कर देते हैं और वो आपसे पूछ रहे हैं कि आप ओल्ड यूजर हो इनके या न्यू यूजर हो। अगर आप न्यू यूजर हो तो अलग होगा और एग्जिस्टिंग यूजर पे अलग होगा। हम यहाँ पर न्यू यूजर कर देते हैं, ठीक है। न्यू यूजर करते ही देखिए आपको अपना ईमेल आईडी देना है, यहाँ पर आप एक आईडी जनरेट करनी है, ईमेल आईडी देनी है, पासवर्ड बनाना है अपना, पासवर्ड को कंफर्म करना है। उसके बाद पर्सनल इंफॉर्मेशन देनी है आपको, अपना नाम, last name, date of birth, gender select करना है, नेशनैलिटी, स्टेट और city, mobile number, alternative number आपका कोई है तो वो डालना है, educational लेवल आपको डालना है, education एस्टेब्लिशमेंट डालना है, educational कोर्सेज जो आपने किए हैं, इंस्टीट्यूशन के बारे में बताना है, पासिंग डेट बतानी है। उसके बाद आपको ये एक हिसाब से आपको पूरा रेज्यूमे टाइप वो जो है पूरी इंफॉर्मेशन देनी है। यहाँ पर एक्सपीरियंस लिखना है, ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पे आपने काम किया, इंडस्ट्री में कौन सी काम किया, जॉब रोल क्या था आपका, टोटल एक्सपीरियंस कितना है आपका, कौन सी कंट्री में किया, कौन से स्टेट में किया, कौन सी सिटी में किया, और अदर डिटेल्स में आपका विलिंग टू रिलोकेट, मतलब आप जो है दूसरी जगह जा सकते हो, या सीवी रेज्यूमे अगर आपने बनाया है तो यहाँ से आपको जो है अपलोड करना है यहाँ से, ठीक है। मैक्सिमम साइज जो है सीवी का आपके टू एम बी होना चाहिए।
बस और तो कुछ नहीं है इसमें। ये करके आप जो है यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, रजिस्टर पर क्लिक करते ही आ, ये सब आपने भरना है ना, हम नहीं भर भरे, हमने नहीं भरा है ये, तो इस पर ओके पर क्लिक कर देना और जो है आपका वहाँ पर एनरोलमेंट चला जाएगा। अगर वो आपको कॉल करते हैं वैकेंसी के लिए देन यू कैन गो, ठीक है, और आपको इंटरव्यू के लिए बुला लिया जाएगा। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है इस ये reliance में जॉब लेने का। आप चाहें तो इस पर कर सकते हैं और इस तरह के इसके अलावा और भी जॉब्स हैं यहाँ पर, वो भी आप सर्च कर सकते हो। देखो फ्लोर मैनेजर की जॉब है और मेरठ में है, और ये आपका टीरा की अकाउंट मैनेजर की जॉब है आपकी मुंबई में। इस तरह से कोई भी जॉब आप अगर आपको ठीक लगती है तो आप इसमें अप्लाई देखो ये कर सकते हो। और ये नेक्स्ट पर क्लिक, देखो ये नीचे देखो राइट साइड में नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो और भी हमारे पास जॉब्स खुल जाएंगी उनकी। ठीक है, इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो। देखिए department manager, C S A, C S A, manager, manager quality assurance control, जो भी जॉब्स में आप इंटरेस्टेड हो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो।
तो गाइज आपको समझ में आ गया होगा कि reliance में जो है आप जॉब के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। और इनफैक्ट इसके अलावा आप और भी कंपनीज की ऐसी ही ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जाकर जॉब्स के लिए सर्च कर सकते हो। सो, आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। And wish you all the best. Bye bye.